आज हम लोग बात करेंगे mahindra furio की बी एस सिक्स गाड़ियाँ, starting प्रॉब्लम्स की बात करेंगे इसमें। ठीक है, mahindra furio B S six में ज़्यादा चेंजमेंट नहीं है, थोड़ा बहुत चेंजमेंट है फोर से सिक्स के मुकाबले। इसमें क्या किया गया है starting problem के लिए कि ई सी एम को अपना इग्निशन स्विच से सप्लाई दिया गया है। ठीक है, तो देखते हैं एक बार इसमें starting प्रॉब्लम्स का कि क्या सिस्टम है इसमें। सबसे पहले अगर कंडीशन ये है कि अगर आपके मीटर पे, ठीक है, जो अपना क्लस्टर मीटर है उस पे लाइट नहीं आ रही है, ठीक है, और सब जगह लाइट आ रही है, ठीक है, कि आपकी कैबिन की लाइट भी जल रही है, ठीक है, बट कैबिन की लाइट जल रही होगी, ठीक है, हेडलाइट नहीं जलेंगे आपकी, और अपना ये क्लस्टर मीटर पर लाइट भी नहीं आएगी और इग्निशन रिले भी ऑपरेट नहीं होगी। ठीक है। तो इस कंडीशन पे सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ये बैटरी के नियर एक फ्यूज़ बॉक्स दिया होगा, ठीक है, कि जिसमें कि एक अल्टरनेटर का फ्यूज़ होगा 120 एम्पियर का, और व्हीकल लोड की फ्यूज़ होंगे 40 और 60 के, और 40 एम्पियर का फ्यूज़ होगा ये हाई वोल्टेज अल्टरनेटिव करंट का, ठीक। और दो फ्यूज़ और होंगे आपके 40 एम्पियर का ई एम एस का और 30 एम्पियर का, ठीक है। तो ये फ्यूज़ को एक बार प्रॉपरली चेक करना है, ठीक, और पीछे से इसके कनेक्शन ज़रूर चेक करने हैं, ठीक है, क्योंकि मेन जो अल्टरनेटर का फ्यूज़ होगा 120 एम्पियर का, वो 10 नंबर के स्क्रू से उसको कसा होता है, ठीक है, तो वो चेक करना है। अगर वो लूज़ वगैरह हुआ ना, तो अगर लूज़ होगा तो सबसे पहले दिक्कत ये कभी लाइट रहेगी मीटर में, कभी नहीं रहेगी, ठीक है। हो सकता है कि मीटर पर लाइट रहे, झटके में वो लाइट चली जाए, ठीक है, और कई सारी लैंप्स आ जाएंगे उसमें, ठीक है। तो ऐसा इशू देखा गया है कि ये वायरिंग लूज़ होने पर आ, कई सारी लैंप्स आ जाती हैं, ठीक है, गाड़ियों में चलते चलते अगर वायरिंग लूज़ हो गई अल्टरनेटर की, ठीक है, तो लैंप्स, कोई भी लैंप्स आ जाएगी, ठीक है, एम आई एल भी आ जाएगी, इंजन भी आ जाएगी, और अपना ये डी पी एफ की भी आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें इसको थोड़ा ध्यान देना है कि आपका जो अल्टरनेटर का वायर है वो प्रॉपर टाइट होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो टाइट रहेगा तभी आगे इनमें लोड जाएगा, ठीक है। अभी उसके बाद मेन चीज़ देखते हैं कि जब आपकी कैबिन में लाइट आ रही होगी, ठीक है, बट आपके मीटर में लाइट नहीं आएगी, ठीक है, और आपका इग्निशन रिले भी ऑपरेट नहीं होगा। उस दौरान क्या करना है आपको, ठीक है। तो ये फ्यूज़ चेक कर लिया आपने, ठीक है। उसके फ्यूज़ चेक करने के बाद सब फिर ऊपर जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपका फ्यूज़ बॉक्स का सर्किट है, ठीक है, mahindra furio B S six का, ठीक है। ये फ्यूज़ बॉक्स सर्किट है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें चेक क्या करना है आपको, ठीक है, कि आपका इग्निशन ऑन कर दिया आपने, ठीक है, मीटर पर लाइट नहीं आई, ठीक, और ये रिले भी ऑपरेट नहीं हुई है, ठीक है आपकी। तो उस समय सबसे पहले ये आपका जो ये फ्यूज़ है ई सी यू इग्निशन का, ठीक है, पाँच एम्पियर का फ्यूज़ है ई सी यू इग्निशन का। इसको चेक करना है ये फ्यूज़ ख़राब तो नहीं है, ठीक है। अगर ये फ्यूज़ ख़राब हो गया है, ठीक है, तो तो आपको वायरिंग चेक करने की ज़रूरत है, ठीक है, कि आपकी वायरिंग कहीं से शॉर्ट हुई है, ठीक, कहाँ शॉर्ट हुई है बात करेंगे इस पर भी, ठीक है। अगर ये फ्यूज़ आपका शॉर्ट हो गया है तो वायरिंग चेक करने की ज़रूरत है, ठीक। अगर फ्यूज़ शॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसमें हमें चेक करना है इग्निशन ऑन कंडीशन पे कि इसमें पावर सप्लाई आ रही है बारह वोल्ट की कि नहीं आ रही है, ठीक है। अगर इसमें आ रही है सप्लाई, ठीक है, तब तो आगे चेक करने की ज़रूरत है रिले पे, ठीक है। अगर नहीं आ रही है तो फिर क्या करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें कनेक्शन क्या सिस्टम है कि अगर ई सी यू इग्निशन का जो सप्लाई है ना वो अपने इग्निशन स्विच से, ठीक है, देखते हैं आगे। अभी ये सर्किट देखेंगे हम लोग ना, तो इसमें जो अपना ये है टी फिफ्टीन, ठीक है, ये अपना चाबी से एक तार निकला होगा, ठीक है। ये जो पाँच एम्पियर का है ना, ये पाँच एम्पियर, ठीक है, ये पाँच एम्पियर यही फ्यूज़ है, ये ई सी यू इग्निशन का, ठीक है, ये ई सी यू इग्निशन का है ना पाँच एम्पियर का, ठीक है। तो ये वही फ्यूज़ है ये कि चाबी से एक तार निकलेगा, ठीक है, वो ई सी यू इग्निशन का फ्यूज़ लगा होगा बीच में पाँच एम्पियर का, ठीक है, और उससे एक पावर सप्लाई जाएगी ई सी एम को, ठीक है, तब ई सी एम जो है ऑपरेट करेगा आगे, ठीक है, और उसी से पावर सप्लाई जाएगी किसको, इग्निशन रिले को, ठीक है। कि इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ये आपका ई सी यू इग्निशन का फ्यूज़ सही है, ठीक है, तो ही आपकी ई सी एम को और इग्निशन रिले को पावर सप्लाई जाएगी, ठीक है। अगर ये पावर सप्लाई जाएगी तो ही आगे ये कमांड देंगे starting के, नहीं तो कमांड नहीं देंगे, ठीक है। अच्छा, ये वायर जो होगा ना, ये वायर जो है टी फिफ्टीन का, ठीक है, ये आपको येलो कलर में मिलेगा, ठीक है, ये पीले कलर में होगा, ठीक है। और तो अभी दिक्कत क्या आ रही है कि ये जो पीले कलर का वायर है ना, E M S E C U ignition का, ठीक है, तो इसमें ये हो रहा है कि अपना जो चाबी वाला स्विच होता है ना, वहाँ से पिन लूज़ हो रही है, ठीक है। ज़्यादातर केस में क्या हो रहा है कि वहाँ से पिन लूज़ हो जाती है, ठीक है। तो लूज़ होने पे क्या वो लूज़ धीरे धीरे लूज़ होती है, ठीक है, तो लूज़ हो जाती है ना, तो सप्लाई नहीं आती है आगे यहाँ पर, ठीक है। तो उसमें इस सर्किट को चेक करना है, आप जैसे इसको चेक करोगे, ठीक है, तो इसमें तुरंत प्रॉब्लम मिल जाएगी। और अगर आपको शॉर्टकट काम करना है कि आप अगर ब्रेकडाउन पे हो, ठीक है, और गाड़ी आपको वर्कशॉप ले जानी है, ठीक है, तो उसमें क्या करना है आपको कि जो ई एम एस इग्निशन का फ्यूज़ है, अगर ये फ्यूज़ शॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक है, अगर ये फ्यूज़ शॉर्ट नहीं हुआ है, तब तो आपको इस फ्यूज़ पे सीधे 12 वोल्ट की पावर सप्लाई दे देनी है। इस फ्यूज़ पे 12 वोल्ट की पावर सप्लाई आप दोगे, ठीक है, तो ये आपका इग्निशन रिले चला जाएगा और इस पर चला जाएगा। लेकिन अगर ये फ्यूज़ शॉर्ट हो गया है तो आपको इग्निशन स्विच से यहाँ तक की वायरिंग की शॉर्ट और ग्राउंड कनेक्टिविटी चेक करनी ही पड़ेगी। अगर आप चेक नहीं करोगे, इसमें पावर सप्लाई दोगे, ठीक है, तो ये आपका शॉर्ट हो जाएगा। तो आपके ये ई सी एम का ख़राब होने के चांस भी है और इग्निशन रिले ख़राब होने के चांस भी है। अभी बी एस फोर में एक सिस्टम दूसरा था। बी एस फोर में सिस्टम क्या था कि आपका इग्निशन रिले से ये सीधे power supply ignition space switch से रिले पे आती थी, ठीक है। बट बी एस फोर में, बी एस सिक्स में ऐसा नहीं है। बी एस सिक्स में क्या है कि पहले ई सी एम पे भी आएगी और साथ में रिले पर भी आएगी, ठीक है, तब आपका ई सी एम ऑपरेट होगा। तो इस कंडीशन में आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी गाड़ी में पावर सप्लाई नहीं आ रही है मीटर पे, ठीक है, तो उसमें डायरेक्ट देने की कोशिश ना करें कि आपने इसको डायरेक्ट सप्लाई दे दी, ठीक है, और डायरेक्ट सप्लाई देने पे वो ऑन हो गया, ऐसे में नहीं, ये आपका ई सी एम ख़राब होने के चांस बहुत हैं। तो उसमें क्या करना है आपको, अगर आपका फ्यूज़ शॉर्ट नहीं हुआ है, ठीक है, फिर भी पावर सप्लाई नहीं है, ठीक है, तो आप अपने चाबी के स्विच को खोल के येलो तार को चेक कर सकते हो कि आप कहीं शॉर्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है, और शॉर्ट नहीं हो रहा है तो उसमें सप्लाई दे के आप गाड़ी को स्टार्ट करके वर्कशॉप ला सकते हो, ठीक है। तो लेकिन बट उससे पहले आपको प्रॉपर चेक कर लेना है नीचे कि आपके बैटरी में कहीं दिक्कत तो नहीं है, और देन उसके बाद यहाँ पर ये प्रोसेस होगा कि आप पाँच एम्पियर फ्यूज़ पे चेक करोगे तो बारह वोल्ट सप्लाई है कि नहीं है। फिर उसके बाद अपना ये चाबी वाले तार पे जो येलो कलर का रहेगा इस पे सप्लाई देना है 12 वोल्ट का। और शॉर्टकट में सप्लाई बोले तो फ्यूज पे दे सकते हैं शॉर्टकट में, लेकिन फ्यूज़ वो आपका शॉर्ट नहीं होना चाहिए, वो तार में ग्राउंड कहीं पर भी नहीं होना चाहिए, तब हम दे सकते हैं। अगर ग्राउंड है तो नहीं दे सकते हैं, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।